Hello friends, welcome to the Cine Guruji channel. और आज मैं आप लोग के लिए 2018 में रिलीज हुई सुपरस्टार रजनीकांत और अक्षय कुमार स्टारर एक मूवी 2.0 या यूँ कहें robot 2.0 का बिहाइंड the scenes video लेकर के आया हूं। Thanks to Lyca Productions and Dharma Productions मैं इस BTS को हिंदी में आपके साथ शेयर कर पा रहा हूं। इस 2.0 मूवी का डायरेक्शन एस शंकर सर ने किया है और इसकी स्टोरी राइटिंग भी इन्होंने ही की है। इस फिल्म में लीड एक्टर हैं सुपरस्टार रजनीकांत सर और इन्होंने इस फिल्म में वसीकरण का किरदार किया है। वहीं अक्षय सर ने इस मूवी में लीड विलन के रूप में पक्षी राजन का किरदार किया है और लीड फीमेल एक्ट्रेस हैं एमी जैक्सन। इस फिल्म की शुरुआत में जो सड़कें और जो स्टोर्स आपको देखने को मिलते हैं जहां से काफ़ी सारे फ़ोन उड़ करके जाते हैं, वो असल में नहीं है, उसे EVP film city में तैयार किया गया था। इस फिल्म में दिखाया गया कई एक्शन सीक्वेंस इसी सेट पर शूट किए गए थे। फिल्म की स्टार्टिंग में रोबोटिक्स रिसर्च कर रहे कुछ स्टूडेंट्स डॉक्टर वसीकरण से मिलने के लिए उनकी लैब में आते हैं, जहां पर पहली बार रजनीकांत और एमी जैक्सन को दिखाया जाता है। यह उसी सीन का BTS है। इस फिल्म के अंदर एक बड़ा सा ट्रक दिखाया गया जिसके अंदर काफी सारे सेलफोन भरे होते हैं और वह पलट जाता है, जिससे वो सारे ही सेलफोन उड़ करके बाहर निकल जाते हैं। उस सीन को किस तरह से शूट किया गया था आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ से निकले हुए इतने सारे फोन कहाँ गए, यह जानने के लिए वसीकरण अपने फोन में एक चिप लगाते हैं और बात कर रहे होते तभी उनका फोन फिर से उड़ जाता है। खैर, वसीकरण अपने फोन को एक यंत्र की मदद से ढूंढ लेते हैं और यहाँ पर उस सीन को शूट किया जा रहा है जब वसीकरण के ऊपर से काफी सारे सेलफोन उड़ करके जाते हैं। इसके बाद वसीकरण चिट्टी को फिर से असेंबल करते हैं और इधर सेलफोन्स यानी कि पक्षी राजन एक और मर्डर कर देता है। और इस सीन को रिकॉर्ड करने के लिए काफी सारी इसी तरह की लाइट्स का इस्तेमाल किया गया था। और इस फिल्म में जो मिलिट्री टैंक्स दिखाए गए हैं वो बिल्कुल भी असली नहीं है, उन्हें किस तरह से बनाया गया था आप यहाँ पर देख सकते हैं। और यह सीन उस समय का है जब एक टावर बनाया जा रहा होता, लेकिन वहाँ पर पक्षी राजन आ जाता है। फिल्म के अंदर इस सीन में काफी सारे सेलफोन्स को आते हुए दिखाया गया है जो कि गाड़ियों में घुस जाते हैं। वैसे इस सीक्वेंस को रिकॉर्ड करते समय दो ब्लास्ट बिल्कुल रियल दिखाए गए हैं, एक तो यह कार ब्लास्ट और एक ये वाला ब्लास्ट। फिल्म के अंदर इस ब्लास्ट के बाद की तबाही कुछ ऐसी दिखाई गई है। इसके बाद उस पक्षी का हमला शहर के ऊपर होता है जहां काफी सारे लोग सेलफोन खरीद रहे होते हैं और यह सीक्वेंस कुछ इस तरह से रिकॉर्ड किया गया है। यह सीन उसी समय का है जब पक्षी राजन शहर के अंदर आता है और एक बिल्डिंग के पास से गुजरता है और कुछ लोगों को अपने पंजे में दबाकर ऊपर ले जाता है और फिर छोड़ देता है। और यहीं पर इस मूवी में रोबोट चिट्टी आता है और इन सभी को बचा लेता है। और उस बिल्डिंग के अंदर भागते हुए रोबोट चिट्टी का जो सीन है उसे कुछ इस तरह से रिकॉर्ड किया गया है। यहाँ आप देख सकते हैं बैकग्राउंड में पूरा ग्रीन स्क्रीन लगा हुआ है। क्रिएटर यहाँ पर जो भी चाहे वो दिखा सकते हैं बैकग्राउंड में। इसके बाद में चिट्टी एक टैंक की मदद से पक्षी पर हमला करता है, लेकिन वह बच जाता है और यहाँ पर चिट्टी की बैटरी डाउन होने लग जाती है। चिट्टी किसी तरह से पावर सोर्स तक पहुँच जाता है, लेकिन पक्षी यहाँ पर नहीं आ पाता है। और लैब में जब वसीकरण इस चीज़ की जांच करते हैं तब उन्हें पता चलता है कि वहाँ पर कुछ पॉजिटिव रेज थी और यह उसी सीन का VFX break down है। यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह से इसे बनाया गया है। खैर, इसके बाद में वसीकरण को पक्षी राजन की लोकेशन का पता चल जाता है और वह उसी जगह पर पहुंच जाते हैं जहां कभी पक्षी राजन रहा करता था और वह सारे सेलफोन्स अभी भी यहीं पर होते हैं। और जैसे ही वसीकरण अपना फोटोन सिंथेसाइजर ऑन करते हैं तुरंत ही पक्षी राजन उन पर हमला कर देता है और यहीं पर पक्षी राजन अपने पास्ट की कहानी भी सुनाता है। खैर, रोबोट चिट्टी पर हुए हमले की वजह से उसका MPU खराब हो जाता है और यहाँ पर पक्षी राजन वसीकरण की कार को बहुत ज़्यादा इधर उधर हिलाता है। और यहाँ पर जो आप सीन देख रहे हैं फ्रंट एंड राइट वाला, इसे रियल इफेक्ट डालने के लिए 2 बार रिकॉर्ड किया गया है। इस फिल्म में चिट्टी का जो अपग्रेड वर्जन और नीला का जो करेक्टर दिखाई पड़ता है वो सारा कुछ शंकर सर के दिमाग की उपज थी और उन्होंने अपनी इमेजिनेशन के आधार पर ही इसको डिजाइन करवाया था और फिर इसको रफ 3D model में कन्वर्ट किया गया था। इस फिल्म के लिए 1360 प्री विजुअलाइज किए गए थे और यह काम किया था एक Hollywood company the third floor ने। अक्षय का जो लुक है इस मूवी में पहला वाला, उसे किस तरह से तैयार किया जाता था आप यहाँ पर देख सकते हैं, जहाँ पर सबसे पहले तो सर को ढकना रहता था और उसके बाद में काफ़ी सारे प्रोस्थेटिक्स, डिजाइन्स, अलग से विक्स, सारी चीज़ें लगानी होती थी और उसके बाद में यह लुक निकल के सामने आता था। खैर, जब वसीकरण पक्षी राजन को काबू करने में सफल हो जाते हैं तब इन्हें सम्मानित किया जाता है और उसके बाद में इनकी लैब को दिखाया जाता है, जहां पर असलियत में केवल एक फ्लोर तैयार किया गया था, बाकी सारा कुछ VFX और लिडार स्कैनिंग की सहायता से बनाया गया था। लेकिन फिल्म में आपको यह लैब 3 फ्लोर की दिखाई देगी। और जब वसीकरण का ही एक विरोधी पक्षी राजन को आज़ाद कर देता है तब पक्षी राजन सीधा वसीकरण के घर पर आ जाता है और वसीकरण के ऊपर हावी हो जाता है। और फिर पक्षी राजन और चिट्टी की लड़ाई होते हुए हम एक पब्लिक प्लेस पर देखते हैं, जहां पर पक्षी राजन चिट्टी को बुरी तरह बर्बाद कर देता है। और यहीं पर अक्षय पाजी का दूसरा रूप यानी पक्षी वाला रूप दिखाई पड़ता है। इसके लिए अक्षय पाजी के लिए एक स्पेशल कॉस्ट्यूम बनाई गई थी जो कि काफी हद तक पक्षियों से मिलती थी। हालांकि अक्षय पाजी को इस ड्रेस को धारण करने के लिए अच्छी खासी मशक्कत करनी पड़ती थी, लेकिन इस कॉस्ट्यूम को पहनने के बाद में अक्षय पाजी का एक नया सा ही लुक निकल के सामने आता है। इस फिल्म को देखने के बाद में जितना आसान लगता है कि बन गई होगी, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इस फिल्म को रियल 3D में शूट किया गया था। जनरली क्या होता है कि फिल्मों को 2D में शूट किया जाता है और उनको 3D में प्रेजेंट किया जाता है, लेकिन इसके साथ में ऐसा नहीं है। इसे लेटेस्ट 3D cameras की मदद से शूट किया गया था और इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी करी है नीरव शाह जी ने। और इस फिल्म को बनाने में टोटल 570 करोड़ का खर्चा आया था। इस फिल्म में दिखाए गए VFX fight sequences को वर्चुअल कैमरे की मदद से डिफरेंट कैमरा एंगल दिए गए हैं, जहां पर आप यूज तो रियल कैमरा कर रहे होते हैं बट वो काम वर्चुअल कैमरे की तरह से करता है। चिट्टी के जाने के बाद में चिट्टी 2.0 की एंट्री होती है, जिसके नीला एक रेड चिप लगा देती हैं, नीला यानी कि एमी जैक्सन। और इस रेड चिप के लगने के बाद में चिट्टी की चाल ढाल, बालों का कलर सब बदल जाता है। और फिर चिट्टी 2.0 सारे ही रोबोट्स को पक्षी के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार करने लगता है। फिल्म के अंदर सामने वाला रोबोट आपको लेफ्ट राइट करते हुए नजर आएगा, लेकिन वह अपने आप लेफ्ट राइट नहीं करता, बल्कि हरे कपड़े पहने हुए दो बंदे उसको लेफ्ट राइट करवाते हैं। इस 2.0 मूवी की 3D shooting के बारे में रजनीकांत सर बताते हैं कि यह पहला 3D shot था जो कि उन्होंने छोटी स्क्रीन पर देखा था 3D में। इस फिल्म का क्लाइमैक्स दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में रिकॉर्ड किया गया था, जिसमें स्टेडियम का काफ़ी सारा पार्ट है और थोड़ा सा पार्ट एक मैच का रिकॉर्ड किया गया है। और यहीं पर क्लाइमैक्स में दिखाए गए काफ़ी सारे एक्शन सीक्वेंस भी रिकॉर्ड किए गए हैं। यह सीन उस समय का है जब पक्षी स्टेडियम के सारे दरवाजे मोबाइल से बंद कर देता है और स्टेडियम में भगदड़ मच जाती है। खैर, भगदड़ के साथ ही रजनी सर यानी कि चिट्टी 2.0 की भी एंट्री हो जाती है और वह एक ऑक्टोपस कैमरे पर लटकते हुए पहुंच जाते हैं पक्षी के पास में। और फिर यहाँ पर पक्षी और चिट्टी 2.0 का अच्छा खासा कन्वर्सेशन होता है और तभी चिट्टी गोली चलाता है वर्चुअल तरीके से अपनी उंगलियां दिखा के, जो कि फिल्म में कुछ इस तरह से दिखेगी। जब पक्षी राजन पक्षी का रूप धारण करता है तब चिट्टी एक स्फेरिकल रूप ले लेता है और काफ़ी सारी गोलियां चलाने लगता है। और इस वाले सीन को स्टेडियम में रिकॉर्ड न करके बाहर एक स्टेडियम जैसा सेट बना करके रिकॉर्ड किया गया है। चिट्टी जब अपना मैग्नेटिक मोड ऑन करता है तब कुछ गाड़ियां आकर के उसके शरीर में लग जाती हैं और उन्हीं में से एक व्यक्ति कूदता है, जिसे कुछ इस तरह से कुदाया गया था उस गाड़ी से। इस फिल्म में अक्षय पाजी के ऊपर पंख आने और उनके ट्रांसफॉर्म होने वाला जो सीन है उसे कुछ इस तरह से रिकॉर्ड किया जाता था। इस फिल्म के लिए लगभग 1000 VFX artist ने मिलकर के VFX बनाए हैं, जिनको सुपरवाइज किया है एस श्रीनिवास मोहन जी ने। और इस फिल्म की अब तक की IMDb rating है 6.2 आउट ऑफ 10। I hope आपको यह robot 2.0 का बिहाइंड the scene video पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक जरूर से कर देना और अगर कुछ बताना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में बताओ। और हाँ, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ऑल कर लो। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.